हलो है शिकाज जी स्वागता ही तोड अपने चैनल ते अज जप तोड़ली सीडीपी दा के नमा सेशनल लेके हाधिर हुए यां एस क्लास देवे चपां सीडीपी दे मोस्ट इंपोर्टन एमसी क्यू डिसकस करन जा रहे हैं तो सेशन नों लास तक देखे हो एक भी कुशन त पाद रहना तुसी जाके देख लेना अधर वाइस तुस्य अपने चैनल ते विजट करो प्लेलेस से विज़ाओ उत्य तो अनू आल सुजेक्स यह वीडियो सीरीज वाइस लिगे मेल जण जाके देख सकते हूं त्या अपनी त्यारी वद्य तरीके नाल कर सकते हूं जेकर पाद वाला जो सीट एच टाट है जिनने भी एक्जाम तो अटे सीडीपी देना अर्लेटर आँगे उन्हान वपा टार्गेट रखके वीडियो बना जाने ठीके जी तर इनना दे विच आप मोस्ट इंपड़न एमसीक्यू डिसकस करांगे जेकर तुसी त्यारी अपनी हाल अपने आज दा सेशन आज दे पहले क्वेशन देना पहला क्वेशन है केडी उमर विच ज्यादा तर बच्चे खुद चलना शुरू कर देने एट वट एज ओप मोस्ट चिल्डरन बिगन टू वाक इंडिपेंडेंटली छे मिन ने बारा मिन ने ठारा मिन जा चौबी मिन इंपोर्टेंट है जी बहुत इंपोर्टेंटम rows है ठीकाजी केडी टेख ची अक्वेर्ट करता होने बच्चे पूंब है और जिट्सर दा मिन चेल्डों ध्यां साहते हैके ये इस कोश्चन दा जड़ा सप्धा है थि 12 में ने ठीक है जी 12 मॉंस ये था बिलकुल क्रेक्ट आंशर है ठीक है जी होपस हो तो अड़ा बिलकुल क्रेक्ट आंशर है जी अगला कोश्चन केडी उमर विच बच्चे अपने खास दोस्तां बारे दसना शुरू करनें एट वट एज डू चिल्टरन टिपिकली स्टार्ट टू शो अ प्रेफरेंस फॉर स्पैसिफिक फ्रेंड्स दो साल चार साल चे साल जा अट साल इस सारे कोशन तो अडेली बहुत इंपोटन टाने ठीक है एक वोजे कोशन ने जिए अपने पेपर देविच बैठके अपनू लगताई कि और आग इत्थ हो रहे ने एक पड़े नहीं होए ठीक है एक वोजे कोशन ने पुछे जा सकते ने इस सारे तुस्थी ते आंदे बी यह बिल्कुर क्रेक्ट आंसर है कही बार है 5 साल भी आजने ए याद रखेऊ यह वैसे होने यह ऑप्षन देविच 4 साल है 5 साल भी आजने ता 5 साल फीर तो अड़े 6 साल तो ड़ेक्ट आट्वरे तो याद रखेऊ है यह जी ग॥े कोशन तो पुछे जाने झाँ अगला characteristics of the pre-operational state in piage theory, मतलब ज़ए बच्चा pre-operational stage दे बिच आ जानदा, ता ओ की करना start करना, ठीके जी, अपध़ा सारी स्टेज़े दियां, पड़िया हुँ जैने, sensory motor, pre-operational, concrete operational, ठीके जी, ते formal operational, ता ये दियां stages ने, अपने development दिया, ता ओधे बच्चा logical थिंक हैं, यानि के logical सो स्टार्ट करना है इगो सेंट्रिजम आजन्द है जा कंजर्वेशन करना स्टार्ट करना है इदे विच मैं पंजाब्य नाल नहीं रखी बस उसी इंग्लिश ते भी याद रखना है ठीक है क्योंकि इंग्लिश अपा मेन अपां इंग्लिश दा वर्डी पढ़ दे हुने को अधा उनाद है कि अ सेक्टारी संचम एगो सेंट्रिजम इगो सेंट्रिजम करना सिस्टार्ट इगयरं बनबस्ति एंग्लिश दौसप्ता ऐन्ष यह तान्सर है साही हुन आप दुन् polaris देना जुड़ा हुए प्री ओपरेशन देना याद रखे दोसी तो पुछा जा सकते हैं दो तो तेन साल दे बच्चे अंदर के हो जाए बिभार अक्सर देखा जांदा है विच ओफ दी फॉलविंग बहेविर इस कंसेडर टीपिकल इन चाइल्ड एजड तू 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 पुछा जा सकते है जदा हुए बच्चे अंदर खेड़ता है ता मतलब ओधा खेड़न दे टाइम के हो जाए बहेव अबस्ट्रेक्ट हुए ठीक है जी तू थोड़ा डूंगा इदे विच्च ओ सोच था खेड़ता है ठीक है जी कॉपरेटेव मतलब मिल जोलके खेड़ता है जा पैरलल प्ले मतलब ओन्हों किसे ना कोई लेना देना नहीं हुए मतलब जादा हो अटैच नहीं हुए ठीक है देशा को खेड़ रहा हुंदा है पर अपने आप ची हुंदा हो खोद ता आंसर नंबर भी यह हुए जी बिल्कुल क्रेक्ट आंसर अगला क्वेशन उन्हा वस्तमादी मजबूद की दर्सावना जो असल विच नहीं देखिया जा सकते हैं केड़ी योगता है विचिज आपर अबजेक्टक्टकर्मावानेंस काहिन है या ऐणिमेशं मलें रहे हैं एमीमेशन अपर मतला घंड हैं जिमिजमें काठ्ग सव typically मघंद लने इगो मतलब हों दिया अपना अहम जिन्हों हंकार भी कहा दना है ठीक है जी जड़ा प्रिवेस क्वेश्चन देवीच पढ़के आया है ता इगो सेंटरिजम में दा आंसर निहेंगा ठीक है तो एदा जड़ा आंसर है आंसर नंबर सी है अब्जेक्ट पर्मानेंस मैं तो पह अब्जेक्ट पर्मानेंस मतलब वह वस्त हुआ जड़ियां जो है नहीं असल देवेच ठीक है ता उन्हों आप बच्चे नों हो एहसास करवाद ने अउन्हों अब्जेक्ट पर्मानेंस गेंदे यह याद रख्यों ता आंसर नंबर सी है ता बिल्कुल क्रेक्ट आंसर है तर नालना तुसी भी अपने अंसर है जड़े हो नोट कर दे जाना है ति एंडर दे उते कमेंट सेक्शन विच दस्यों कि किन्ने कोश्चन तोड़े सही हो रहे हैं जैकर तोड़े तोड़े सीडीपी दा लेवल बहुत बदी है ठीक है जी तुसी सीडीपी दे विचो मार नहीं खाऊंगे इना विचो बच्चे दे विकास नों पर बावत करने बाड़ा था तो नहीं है विचो आफ दी फॉल्विंग इस नौट फेक्टर दैट इंफ्लूइंस चाइल्ड डिवल्पमेंट जैनेटिक इनवेर्नमेंट नूट्रिशन जा फेवरेट कलर तो एदा अगला कुश्म इना विचो केड़ा विदवान विकास दे मनों सामाजिक सिदा अतली जाने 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 विच त्यूरिस्ट इस नौन फॉर्दी साइको सोशल स्टेजिस ऑफ डिवलपमेंट जीन प्याजे एरिका रिक्सन लेव वाइगोस्की या बीएफ स्क आलमोस करके घंध चुंठ कर वादने जूर्णौ ऊशन जी अईनम्य समाजिक दिगाल होघी है साइको सोशल फिकर भीएफ एरिकार रिक्सन बिलकूर क्रेक्ट वोप्सोट अधाने बीट अगला कुशन विकास दे केड़े पड़ा विच्छ बच्चा फाइन मोटर कोशलता मा करने शुरू करने डियूरिंग विच स्टेज उस डिवल्पमेंट डू चिल्डर्न टिपिकली विगन टू डिवल्प दा फाइन मोटर स्केल्ज इनफैंसी टोडलर हुड मतलब एक के स्टेजस सेमीने ठीक squash मतलब टेश्च फ्रीट शायर ai चमण होरे तो प्रलदय और कोशन आर्ख फ़र जेपिकली आर्या ही और यह मandeलत एक कोश्ण में प्रदी तहां लेकर रहा हैं क्योंके एक कोशन तो नूंउ आ सकते हैं जे प्र अपने चोटे पठे ने अपने चोटे पठे ने चोटे जड़े मसल्स ने यहां उंगला हो गिया यूज कर रहे हो तो आनों फाइन मोटर गाने जड़ा ग्रॉसमोटर होंदा ओधे वड़े पठे जाने पठेब आपने पाज रहे हैं चलेंब कर रहे हैं ठीक है जी मदल पहारण चाड़ रहे हैं तो उदे अपने जड़े मसल्स था यूज हो रहे हैं उन्हें पर ग्रॉसमोटर कहां वांगे तो फाइन मोटर दे कल हो रही है बच्चा अपने ओधो चलाओने स्टार्ट करने इदा अंसर होने जी आंसर नमबर B टॉडलर होड थीके टॉडलर होड ओई जूंदी है लिए साल दिवस्ता। अरली चाल्ड होड भी कह सकते हैं तो स्टार्ट करने डिया अरली चैल्ड होड ओप्शन जी ना आ आता तो नौ डॉडलर होड हुआ याद रखे उड़्यों ना मतलब कवर आयो ना कि एक पाता एक्जामीनर ने ठीक है जी सेम ही है अरली चाइल्ड होट नों पर टॉडल होट कह सकते हैं आंसर नंबर बी याद रखेओ पुछा जा सकते हैं प्री स्कूल दे बिच अपा लेटर चाइल्ड होट आगी अपनी जो स्कूल दे बिच बच्चे नूं अपा दाखल कर देने हैं ठीक है जी स्कूल दे बिच उदी रिमिशन हो जन दी है तो नूं लेटर चाहिड होट दे अगला क्वेशन केड़ी ये वस्ता विच बच्चा अपने आपने आपने शीष्य विच पहचानना शुरू कर दे अट वट एज डू चिल्डरन टिपिकली शो सेल्फ रिकोगनेशन इन और मिरर मतलब अपना फेस पहचाननना अपने आपने आपने जज करना स्टार्ट कर अगला कोशन केड़ा विकास माई मील पत्थर तैन साल दी उमर दे बच्चे द्वारा मनने जानता है वाट डिवल्पमेंटल माइल स्टोन इस यूजली अचीवड वाई एज थ्री राइडिंगे बाइसेकल साइकल चलाऊना यूजिंगे स्पून जड़ा चमच होंदा है अपना चमच होंदा है ओ यूज करना ठीक है जी जंपिंग इन प्लेस किसे जगा तो जंप करना ठीक साल दे बच्चे लिए एदा अंसर हुआ जी अंसर नंबर सी बिलकुल क्रेक्ट आंसर है याद रखें तो नों पुच्छा जाओ ठीक है जी आंसर नंबर सी एदा बिलकुल क्रेक्ट आंसर है जंपिंग इन प्लेस मतलों किसे जगा तो शाल मारना ता एव देलीक माइल पूंदी तरह हुंता है तैन साल दे पर चलिए याद रखें अगला कुशन इना विच्छो केड़ी ग्रॉस मोटर कुशलता दी उदा आरना है मैं तो नहीं दोनों ही चीजां दासती हैं फाइन मोटर ते ग्रॉस मोटर ठीक है जी फाइन मोटर जानिके जिडिया अपनिया जी आम्स दा शोल्डर दा इस्तिमाल हुंदा है तो अपनियां हुंदियां ग्रॉस मोटर यह जोए द्राइंग यह फाइन मोटर दे चाहिए राइंग भी फाइन मोटर चाहिए बटन इंगे शोर्ट शर्ट दा बटन यूज बंद करना वी आप उंगलियां दे नड़ कर है ठीक है यह भी फाइन मोटर देदार नहीं तो इदा एक कोई रहा है रहा है राणिंग पजना इदे विच अपना मतलब बिग मसल दा यूजंद है आंसर नमबर सी एदा बिलकुल क्रेक्ट आंसर है सिख्या विच चेफलर्डिंग की है वाट इस केफोल्डिंग एडिए स्केफलर्डिंग मतलब को करें लिए टार नहीं है कौन लाइक है याए ये वाई-गहस की लिए तार नहीं ठीक है यह एक नहीं एज्टोट और बैइसदेन प्रेडिए लेज़िएस ज़ते सिखन दे विचे टाइप ऑफ क्लास्रूम ले आउट एक क्लास्रूम दी कुई टाइप है स्टेंडरडाइज टेस्ट फॉर्मेट एक कुई टेस्ट है तक की चीज़ है सके फोल्डिंग अपक किन्ने वारे देवारे पढ़ ले ठीक है ठीक है तो नूं क्लियर होना चाहिए ठीक है एक स्पोर्ट है एड्यूकेशन दे विच भी एक स्पोर्ट है था अंसर नमबर भी यह हुगा जी बिल्कुल क्रेक्ट आंसर है एक कोशन तो नूं आ सकता है याद रख्यों वैसे तो सारे कोशन ही जन्ने में तो लेके होना बहुत मैं एनलसिस करके मेंद करके तो यह चीजां लेके होना मैंनु एक तुसी सीटीपी दे विच जेटे बच्चे भी मेरी यां क्लास अटेंड कर रहे ने तुसी वद्द तो वद्द वदिया तो वदिया स्कोर करों ठीक है जी तो फस्ट अटेंप्ट इस पेपर क्लीर होए ठीक है जी मेरा मकसद सिर्फ तो पेपर क्लीर करों ने ठीक है तुसी मेननों अपना टाइम देओ एक लासे अटेंड करो ते मैटर पाथ लेके हमांगे ठीक है जिनना भी वदिया तो दिली मैटर होया अवेलेबल कर भाए ठीक है कोई तो अपना फीस चार्ज नहीं कर रहे ठीक है जी सिर्फ फ्री आफ कॉ अगला क्वेशन नहीं तुसी अपना टाइम सानु देना है ता आंसर नमबर बी यह दा बिलकुल क्रेक्ट आंसर है जी ठीक है जी अगला क्वेशन ब्लूम दी टैक्सोनोमी बरती जान दिया ब्लूम टैक्सोनमी देविच वेक्वेशन तूसी हार एक पेपर लेड़े ब्लूम दी टैक्सोनमी का देली यूज किती हैं दिया क्लास्रूम नो मैंनेज करन देली को स्ट्रेटजी हम नोनिया ने ठीक है जी क्लास्रूम नो मैंनेज करन देली क्लासिफाई एड्यूकेशनल गोल्स अबजेक्टिव ठीक है जड़े भी तुसी अपनी सिख्या दे ग सब्सक्राइब क्लासिफाइब एडुकेशनल गोल्स एंड अब्जेक्टिप्स अंसर नंबर भी जी अगला कोशन अधे आपन दे किस तरीक के रही कदे आपक किर्या शील्दानल बच्चानों प्रेर्द करता है विच्टीचिंग मैथड इसप्रेक्टरस्टिक वाई टीचर एक्टिव रोल इन गाइडिंग दा लर्निंग प्रोसेस केडे मेथड दे रही कैदे आपको बच्चानों मोटिवेशन दना है तिक गाइड दर लेक्चर मैथड रही इनक्वाइरी बेस्ट लर्निंग दे रही क कॉपरेटिव लर्निंग जा डिरेक्ट इंस्ट्रक्शन लेक्चर दे रही थे कि लेक्चर आपका किसी टॉपिक दे रहे हुने हैं इंक्वेरी बेस्ट लर्निंग भी एदा आंसर नहीं हो सकता कॉप्रेटिव लर्निंग देपिछ आपा इकठे सिख्राई होने या यह भी नहीं हो सकता तो अधे आपके दिगाल करिए क्यों गाइड कर रहे बच्चे नूँ तो डी यह हुआ जी डिरेक्ट इंस्ट्रक्शन म अधे समस्या मस्वलों जों उनली कठे कम करते लिए इन विच मेथड डू स्टूडेंट्स वर्क टूगेधर तू सॉल्व प्रॉब्लम्स एंड कंप्लीट टास्कस ट्रेडिशनल लेक्चर मतलब केड़ी विदी है ट्रेडिशनल लेक्चर ठीक है जी एड़ा तोड़ा ल लग दे आ रहे हैं तुसी लेक्चर लगा रहे हूं कॉपरेटिव लर्निंग आ सकता है जा इंडेपेंडेंट स्टूडी मतलब बच्चे इंडेपेंडेंडेंट ने संतर ने स्टूडी देली डेमोंस्ट्रेशन मेथड होंदा है ठीक है एदे विच भी तोनों क्वेशन आंसर दी फॉर्म दे विच वनदा है तो अधे पीचे एक अठे एक अठे कम करने लिए यूज कीता जन्दा है आंसर नमबर बी यह ता बिल्कुल क्रेक्ट आंसर है ठीक है ए अपने आज दे 15 कॉश्चन आपका डिस्कस कीते ने सारे दे सारे कॉश्चन तो अडली बहुत इंपोटेंट करें इत्युक्त एपने विडियो देह के रिवाइज कर लेओ ठीक है टीको अपने डाण कर लिए ओनोट्स इस अपने खु़ त्यार करो कि वीडियो के में लगी एंड किन्ने कॉश्म तोटे सही होएंगे ता आज दी वीडियो दा पैथी एंड कर दें आज दी वीडियो देखन देली बहुत-बहुत तानवाद